अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज से मैं आपके साथ जो Pathology स्टार्ट करूंगी वो है Reproductive Pathology। और रिप्रोडक्टिव में चूँकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट Female Genital Pathology है तो इसलिए हम लोग फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट को डिस्कस करेंगे। फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट के अंदर जो है वो ब्रेस्ट का जो पोर्शन है वो भी आ जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ से देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हमने पढ़नी है और फिर इंशाल्लाह इसको स्टार्ट करते हैं। नंबर वन बेटे हम लोग स्टार्ट करेंगे Vulva से। Vulva बेसिकली एक्सटर्नल जेनिटीलिया होता है फीमेल की बॉडी का। सो Vulva का इन्फेक्शन पढ़ेंगे और इसके ट्यूमर्स वगैरह पढ़ेंगे। नंबर टू फिर हम लोगों ने Vulva से ऊपर जो है वो क्या है, वजाइना, ठीक है, वजाइना के बारे में पढ़ना है। वेजिनाइटिस हो गया, जो वजाइना का इन्फेक्शन है या इसके अंदर जितने भी नियोप्लेजियाज हो सकते हैं वो डिस्कस करने हैं। वजाइना से ऊपर आपको पता है कि क्या होगा, cervix. So vulva, vagina, cervix. So cervix के बारे में हमने पढ़ना है और सर्विक्स को आपने बहुत अच्छे तरीके से करना है, यानी इसके जो ये नियोप्लेजियाज हैं इनकी क्लासिफिकेशन है, मॉर्फोलॉजी है, इनका ट्रीटमेंट है और ये सारी पैथोजेनेसिस जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ऐसे होता है कि ओवरीज है ना, ओवरीज के बाद फेलोपियन ट्यूब है, मैं इतना अच्छा कुछ ड्रॉ नहीं करी। फेलोपियन ट्यूब के बाद यूट्रस है और यूट्रस के बाद नीचे सर्विक्स और विजाइना और Vulva है। सो Vulva पढ़ना है, वजाइना पढ़ना है, सर्विक्स पढ़ना है। सर्विक्स के बाद बेटे आप लोगों ने क्या पढ़ना होगा, यूट्रस। यूट्रस में एंडोमेट्रोसिस, एडिनोमायोसिस, ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इनको यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से कर लेंगे ना तो आगे गायनेकोलॉजी में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर आपने ये बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ। लियोमायोमा फिब्रॉइड्स को कहते हैं, ये पढ़ेंगे। फिलोपियन, अब यूट्रस के साथ फिलोपियन ट्यूब्स हैं वो पढ़ेंगे, एंड then ovary के सारे ट्यूमर्स वगैरह पढ़ेंगे जो अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। देन कुछ प्रेगनेंसी के मसलों के बारे में पढ़ेंगे, एक एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो गया या फिर हमारे पास जो आ, आ, मोल होता है या मोलर प्रेगनेंसी होती है उसको डिस्कस करेंगे और उसके बाद बेटे पे ब्रेस्ट की बारी आ जाएगी। तो ये सारे जो हैं वो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सर्विक्स है और सर्विक्स के बाद अगर हम कहें तो यूट्रस है, ठीक है, और थर्ड पे आपने ब्रेस्ट। तो ये तीनों चीज़ें तो आपने लाजमी ही करनी है, बाकी अगर आप कुछ करें या ना करें। लेकिन बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि प्रेगनेंसी रिलेटेड एक्टोपिक प्रेगनेंसी या मोलर प्रेगनेंसी में से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। सो कोशिश आपने यही करनी होती है, जैसे हमेशा आ, आ, मेरा आपको यही मशवरा होता है कि आप लोग एक दफ़ा वीडियो सारी सुन लें या रीड सारा कर लें और बाद में बेशक फिर आप इंपॉर्टेंट चीज़ों को ज़रा ज़्यादा फोकस दे दें, ठीक है। ओके बेटे, सो स्टार्ट करते हैं। सो हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Female Reproductive Pathology, ठीक है। तो फीमेल का जो जेनिटल ट्रैक्ट है उसकी जितनी भी पैथोलॉजी है वो हम पढ़ेंगे। अगेन मैं आपको सारी की सारी कर, क्या कराऊंगी, Female Repro Genital Tract, ठीक है। अगेन बेटे मैं आपको सारा ही पढ़ाऊंगी और फिर आपने खुद अपने पेपर्स की बेस के ऊपर या जैसे भी आपने करना है एंड पे मैं खुद आपको बता दूंगी कि क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किस पे ज़्यादा फोकस करना है। जैसे मैंने आपको कहा कि सबसे पहला टॉपिक हमारा क्या है, Vulva, ठीक है। तो ये जो Vulva होता है ये बेसिकली फीमेल का जो एक्सटर्नल जेनिटल पोर्शन है ना उसको कहते हैं। और इस एक्सटर्नल जेनिटल पोर्शन में दो पार्ट्स आ जाते हैं। नंबर वन वो रीजन होता है जहाँ पे हेयर्स की ग्रोथ हो रही होती है और उसको हम लोग कहते हैं लीबिया मेजोरा। क्या कहते हैं, लीबिया मेजोरा।
और नंबर टू म्यूकोजा होता है और वो इंटरनली और उसको हम लोग कहते हैं लीबिया माइनोरा। तो अब बेटे ये जो vulva है ना, इस vulva की पैथोलॉजी के अंदर हमने तीन मेन चीज़ें पढ़नी है। नंबर हम vulva के इन्फेक्शन के बारे में पढ़ेंगे, जिसको क्या बोलेंगे? वल्वाइटिस बोलेंगे। नंबर टू हम लोग इसकी नॉन नियोप्लास्टिक, ठीक है? नॉन नियोप्लास्टिक का मतलब है ऐसी चीज़ें जो अभी कैंसर तो नहीं है सम हाउ आगे जाके कैंसरस हो सकती है, लेकिन अभी कैंसरस नहीं है। नॉन नियोप्लास्टिक में अगेन दो चीज़ें आपने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पढ़नी है। नंबर वन हम लोग पढ़ेंगे <clears throat> लाइकन स्क्लेरोसिस मैं आगे जाके आपको सारा ये समझाती हूँ कि ये क्या कुछ है। और दूसरा बेटे हम पढ़ेंगे लाइकन सिम्प्लेक्स लाइकन सिम्प्लेक्स क्रॉनिकस, ठीक है? तो क्या पढ़ेंगे? लाइकन सिम्प्लेक्स क्रॉनिकस, ठीक है? और नंबर थ्री हम लोग जो है वो इसका नियोप्लेजिया कह दें या ट्यूमर कह दें, वो पढ़ेंगे। और ट्यूमर में कहते हैं वैसे तो तीन टाइप्स होती हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा कॉमन है that is squamous cell carcinoma of vulva. और इसमें बेटे फिर आगे दो फॉर्म्स आ जाती हैं, एक आपके पास हाई रिस्क होती है और दूसरी आपके पास लो रिस्क होती है, ठीक है? और एक एक्स्ट्रा डिजीज हमने आज के पोर्शन के अंदर पढ़ना है, उसको हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रा मैमरी पैगेट डिजीज, ठीक है? एक्स्ट्रा मैमरी पैगेट डिजीज का क्या मतलब होता है? मेमोरी का मतलब बेटे आपने याद रखना है मेमोरी ग्लैंड्स या निपल्स के लिहाज से। तो ये एक ऐसा डिजीज़ है जिसमें इन्फेक्शन जो है वो इन्फेक्ट करता है निपल्स की स्किन को भी और दूसरा vulva की स्किन को भी, ठीक है? सो इस पैगेट डिजीज़ के बारे में भी हम थोड़ा बहुत पढ़ेंगे। सो ये आज के लेक्चर के सारे आउटकम्स हैं, या मैं अगर ये कह दूं कि ये vulva के पोर्शन का सारा सिलेबस है तो गलत नहीं है। नंबर वन हम इसमें वल्वाइटिस पढ़ेंगे। नंबर टू हम नॉन नियोप्लास्टिक लीजन्स जिसमें लाइकन स्क्लेरोसिस और लाइकन सिंपल क्रॉनिकस आता है वो पढ़ेंगे। नंबर थ्री ट्यूमरस पढ़ेंगे और नंबर फोर उन्होंने एक एक्स्ट्रा डिजीज को डिस्कस किया हुआ है that is known as extra mammary Paget disease, वो भी हमने पढ़ना है, ठीक है बेटे? अजान हो जाए फिर मैं कंटिन्यू। अच्छा, तो ये फिर आज के लेक्चर का जितना भी है सारे का सारा आउटकम है, मतलब हमने ये सारे टॉपिक्स जो है वो आज कवर करने हैं। सो सबसे पहले मैं आप लोगों को स्टार्ट कराऊंगी vulva की इन्फ्लेमेशन से, जिसको बेसिकली हम लोग क्या कहते हैं, वल्वाइटिस कहते हैं। बहुत ब्रीफली हम डिस्कस करेंगे कि वल्वाइटिस के क्या कॉजेज हो सकते हैं और फिर फर्दर इसकी क्या टाइप्स हो सकती हैं। सो बेटे वल्वाइटिस का क्या मतलब है, नाम से आप लोगों को पता चल रहा है कि vulva की इन्फ्लेमेशन को हम लोग क्या कहते हैं, वल्वाइटिस कहते हैं। अब फर्दर वो आपकी बुक के अंदर बताता है कि वल्वाइटिस के डिफरेंट कॉजेज हो सकते हैं। उन डिफरेंट कॉजेज में जो सबसे ज्यादा कॉमन कॉज है ना, उस कॉमन कॉज को वो कहता है रिएक्टिव इन्फ्लेमेशन। और ये रिएक्टिव इन्फ्लेमेशन होती है किसी भी एक्सोजीनियस स्टिमुलस की वजह से। किसकी वजह से? किसी भी एक्सोजीनियस स्टिमुलस की वजह से। फर्दर इसको एक्सप्लेन करते हुए वो कहता है कि ये जो एक्सोजीनियस स्टिमुलस है ये आगे से दो तरह का हो सकता है। नंबर वन कहता है कि कोई भी कॉन्टैक्ट इरिटेंट होगा जो vulva को जाके इरिटेट करेगा और वहां पे वल्वाइटिस कर देगा। तो नंबर वन क्या हो सकता है, कोई भी कॉन्टैक्ट इरिटेंट हो सकता है।
और नंबर टू वो कहता है कि कोई भी एलर्जन हो सकता है, ठीक है। तो एक्सोजीनियसली कोई भी एलर्जन या कोई भी कॉन्टेक्ट इरिटेंट होगा जो वल्वाइटिस कॉज करेगा। अब इसको फर्दर उसने डिटेल बताते हुए दूसरी तीसरी लाइन में आपकी बुक में बताया है कि जो कॉन्टेक्ट इरिटेंट की वजह से वल्वाइटिस होगा उसको हम बोलेंगे कॉन्टेक्ट इरिटेंट डर्मेटाइटिस। क्या बोलेंगे? कॉन्टेक्ट इरिटेंट डर्मेटाइटिस। और अगर एलर्जन की वजह से होगा तो हम इसे बोलेंगे contact allergen dermatitis. Clear? Contact irritant में फॉर एग्जांपल कौन कौन सी चीजें आ जाती हैं? तो इरिटेंट क्या हो सकता है? इरिटेंट यूरिन हो सकता है, साबुन हो सकता है, कोई डिटर्जेंट हो सकता है, कोई एंटीसेप्टिक डीऑडरेंट हो सकता है, या इवन अल्कोहल हो सकती है, ठीक है। सो अगर जो यूरिन है वो vulva पे टच हुआ, उसने उसको इरिटेट किया, इरिटेंट था, उसने वहां पे इन्फ्लेमेशन कॉज कर दी। इसी तरह वो कहता है कि आपके पास जो सॉप है यानी साबुन है उसकी वजह से हो गया, या कोई भी डिटर्जेंट है तो वो भी ये कॉज कर सकता है, या इवन कोई एंटीसेप्टिक चीज है, या बेटे आपके पास अल्कोहल है, ठीक है। और अगर हम एलर्जन की बात करेंगे तो एलर्जन कौन कौन से हो सकते हैं जिनसे वहां पे एलर्जिक वल्वाइटिस शुरू हुआ? तो एलर्जन में वो कहता है कि एलर्जी हो सकती है उसको परफ्यूम से हो, और परफ्यूम की आ, आ, जो सब्सटेंसेज हैं उन्होंने वहां जाके उसको कर दिया, या इसी तरह हमारे पास क्रीम्स हो गई, क्रीम्स के अलावा आपके पास क्या हो गया, लोशंस हो गए, या इसके अलावा वो कहता है कि हमारे पास कोई भी ऐसा केमिकल आपने क्लॉथिंग के ट्रीटमेंट में यूज़ किया, यानी कपड़ा साफ करते हुए या कपड़ा बनाते हुए और कपड़े पहनने से वो बार बार vulva पे टच हो रहा था तो उस वजह से हो गया। सो नंबर वन चीज़ बेटे हमने क्या स्टार्ट की है, vulvitis, which is inflammation of vulva. Most common reason is exogenous stimulants. Exogenous stimulants stimulus can either be uh, some sort of irritant or some sort of allergen. If it's irritant, it will be known as contact irritant dermatitis, और अगर एलर्जन हुआ तो कॉन्टैक्ट एलर्जन डर्मेटाइटिस, और दोनों की एक आधा एग्जांपल कर लें तो मोर देन इनफ है। नंबर टू वो कहता है कि जो वल्वाइटिस होता है <clears throat> ये किसकी वजह से हो सकता है बेटे? ये कहता है स्क्रैचिंग की वजह से भी हो सकता है, यानी अगर प्रूराइटिस है, बहुत ज्यादा खारिश है और किसी ने बहुत ज्यादा स्क्रैच किया ना, तो स्क्रैचिंग की वजह से भी वहां पे इन्फेक्शन या वल्वाइटिस शुरू हो सकता है। और नंबर थ्री कहता है मोस्ट इंपॉर्टेंट ये किस वजह से होगा, किसी भी इन्फेक्शन की वजह से, ठीक है। अब इन्फेक्शियस एजेंट जो है वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड भी हो सकते हैं और हो सकता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड ना हो। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड में जो सबसे ज्यादा वल्वाइटिस कॉज करता है उसमें आपके पास ह्यूमन पेपिलोमा वायरस आ जाता है। ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के बारे में कहता है कि ना सिर्फ ये वल्वाइटिस कॉज करेगा बल्कि आगे जाके हम देखेंगे नॉन नियोप्लास्टिक कंडीशन होती है जिसको कॉन्डाइलोमा कहते हैं, वो भी ये कॉज करेगा ह्यूमन पेपिलोमा वायरस। और ये इवन के आपके पास जो है वल, वल्वर इंट्रानियोप्लाज्मिक इंट्राएपिथेलियल नियोप्लेजिया भी कर सकता है, ठीक है। So human papilloma virus vulvitis neoplastic lesions भी कर सकता है।
ना सिर्फ ह्यूमन पेपिलोमा वायरस है, बल्कि इसके अलावा अगर हर्पस सिम्प्लेक्स वायरस है तो उससे भी हो सकता है, या फिर आपके पास जो गिनोरिया है उससे भी हो सकता है। इसी तरह ट्रेपोनेमा पैलिडम से भी हो सकता है और कैंडिडा से भी हो सकता है, लेकिन कैंडिडा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड नहीं होता। ये जो वल्वाइटिस है इसकी क्या कॉम्प्लिकेशन है या इससे नुकसान क्या हो सकता है? तो कहते हैं वल्वाइट वल्वाइटिस की कॉम्प्लिकेशंस आपने ये याद रखनी है कि जब vulva वाले लेवल के ऊपर ये इस तरह से इन्फेक्शन या इन्फ्लेमेशन होगा तो जो एक्सक्रीटरी डक्ट्स होती हैं वो ब्लॉक हो जाएंगी। जो एक्सक्रीटरी डक्ट्स होती हैं उनको हम लोग कहते हैं बार्थलिन ग्लैंड। बार्थलिन ग्लैंड जब आपके पास ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएंगे तो जाहिर है वो डायलेट हो जाएंगे। जब वो ग्लैंड्स डायलेट हो जाएंगे तो नंबर वन वो पेन कॉज करेंगे और नंबर टू के उनके अंदर कोई भी सिस्ट या एब्सेस बन सकती है जिसको हम बार्थोलिन सिस्ट कहते हैं, या एब्सेस भी बन सकती है। So this is all about first topic that is vulvitis. अब नेक्स्ट वीडियो में दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे, लेकिन अगेन बेटे इसको आप लोग देख लीजिएगा बुक से, यही है कि इसका मतलब इन्फेक्ट इन्फ्लेमेशन है, इसकी रीजंस ये हो सकती हैं, यानी कि प्रुराइटिस, स्क्रैचिंग या इन्फेक्शन हो सकता है that can either be sexually transmitted और नॉट सेक्सुअली ट्रांसमिटेड, और उसके अलावा कोई भी एक्सोजीनियस स्टिमुलस भी हो सकता है। अगर वल्वाइटिस प्रोसीड करेगा, ट्रीटमेंट यूजुअली रिजॉल्व कर जाता है, लेकिन अगर नहीं होगा तो इसका नुकसान ये है कि बार्थलिन ग्लैंड्स ब्लॉक हो जाएंगे, जिससे आपके ग्लैंड्स जो है उनकी सिक्रीशन ड्रेन नहीं होगी तो वो डायलेटेड और पेनफुल और सिस्टिक हो जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा उसने एक और बात की हुई है, वो भी मैं आपको जरा यहाँ पे बता देती हूँ, फिर हम नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। वो कहते हैं कि ये जो कॉन्टैक्ट इंटैक्ट डर्माटाइटिस होगा या एलर्जिक डर्माटाइटिस होगा ना, इसमें vulva की अगर हम लोग मॉर्फोलॉजी की बात करें या ओवरऑल उसकी अपीयरेंस की बात करें तो हमारे पास ना एरिथमेटस क्रस्टिंग पेप्यूल या प्लैक्स बने हुए होते हैं, ठीक है। सो एरिथमेटस क्रस्टिंग पेप्यूल या प्लैक्स जो हैं वो बने हुए होंगे, तो ये एक चीज भी अपने जहन में रखनी है। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग इसकी नॉन नियोप्लास्टिक लीजन्स जो मैंने आपको कहा दो तरह की होती हैं, लाइकन सिम्प्लेक्स थी, नहीं लाइकन स्क्लेरोसिस थी और दूसरी लाइकन सिम्प्लेक्स क्रॉनिकस थी, वो डिस्कस कराती हूँ।